अप्रैल में सेना भर्ती की लंबित परीक्षा कराने की तैयारी। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि आपका पेपर 27 मार्च को नहीं होने वाला है। अब यह खबर अखबार के अंदर भी आ गई है। चलिए पूरी खबर पढ़ लेते हैं। एक साल से लंबित सेना भर्ती की परीक्षा अगले महीने कराने की तैयारी है। रक्षा मंत्रालय ने सेना के सभी सेंटरों से उनके यहाँ यूनिट हेडक्वार्टर कोटा की लंबित परीक्षा की डिटेल मांगी है। इसके साथ ही सेना भर्ती मुख्यालयों की भी लिखित परीक्षा कराने के लिए अभ्यर्थियों का ब्यौरा भी मांगा है। सेना में दो तरह से भर्ती होती है। कोरोना के कारण दो साल से खुली भर्ती रैली नहीं हो पा रही है। वहीं सेना की मेडिकल कोर, आर्मर, सिग्नल जैसे सेंटरों में यूएचक्यू के तहत भर्ती रैली फरवरी 2021 तक हुई है। रिलेशन भर्ती में लेने वाले अभ्यर्थियों को लिखित परीक्षा मार्च 2021 से ही लंबित पड़ी है। कई सेंटरों ने दो बार की भर्ती तो करा दी है, लेकिन उनकी परीक्षा नहीं हो सकी है। सेना भर्ती से जुड़ी एक वरिष्ठ अधिकारी के मुताबिक कई सेंटरों में दो भर्ती रैली हो चुकी हैं। वहां दो लिखित परीक्षाएं लंबित हैं। ऐसे में क्रमवार पहली रैली की लिखित परीक्षा अप्रैल और दूसरी मई में होगी। वहीं सेना में मिलिट्री पुलिस की महिला जीडी के पदों के लिए दूसरे बैच के ऑनलाइन आवेदन के बाद रैली हो चुकी है। इसकी लिखित परीक्षा लंबित है। तीसरे बैच के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया के बाद भर्ती रैली अब तक नहीं हो सकी है। पिछले गोंडा सहित कई चुनावी रैलियां में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भी रुकी हुई भर्ती रैली की प्रक्रिया को जल्द शुरू करने के आदेश दिए थे।